Elite Study platform पर आप सभी का स्वागत है। इस सीरीज में हम डिस्कस कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल कोचिंग के बारे में। यदि आप निरंतर रूप से हमारी सीरीज़ को देखते रहेंगे तो निश्चित तौर पर आपको बहुत ही लाभ मिलने वाला है। पुलिस कांस्टेबल की बात करें या विभिन्न तरह की प्रतियोगी परीक्षाओं की बात करें, हर रोज़ शाम साय साय सात बजे आपको एक जनरल नॉलेज का वीडियो, उसके बाद रीजनिंग का, उसके बाद मैथ का निरंतर वीडियो आपको उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। आपको एक नवीनतम जानकारी दे दें, हमारी टीम के द्वारा एंड्रॉयड Elite Study एप्लीकेशन तैयार की गई है, जिसमें आपको विभिन्न तरह की अध्ययन सामग्री निःशुल्क में मिलेगी। प्ले स्टोर में जाइएगा और वहां से आप इस आइकन यहां पे देख रहे होंगे अपनी स्क्रीन स्क्रीन पे, ठीक है, Elite Study टाइप कीजिएगा, इसे डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए। इस ऐप पे आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी मिलेगी। यहाँ पे आप देख रहे हो कितना महत्वपूर्ण इसमें कंटेंट है और फाइव स्टार रेटिंग के साथ में आप इसमें एक अच्छी सी कमेंट भी कर दीजिएगा। आज हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे विशेष तौर से ये जो हमारी सीरीज चल रही है जीके वाले पोर्शन को कवर करेगी जो सिक्सटीन मार्क्स का चला है। पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था ओल्ड क्वेश्चन पेपर के बारे में, उसी के आधार पे आज हम एक इस वीडियो में हिमाचल प्रदेश सरकार की जो नवीनतम कैबिनेट है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे और एक से दो प्रश्न आपको डेफिनेटली पुलिस की परीक्षा में यहाँ पे देखने को जरूर मिलेंगे, क्योंकि हाल ही में काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन इसमें किया गया है। जो हमारे पढ़ने का तरीका रहेगा, पहले हम पूरी कैबिनेट को समझेंगे, उसके बाद लास्ट में एमसीक्यू लगाएंगे ताकि आपकी तैयारी बिल्कुल कंप्लीट हो जाए। अगले वीडियो में हम एक ओल्ड क्वेश्चन पेपर लेकर आएंगे, उसको डिस्कस करेंगे, उसके बाद निरंतर हम आगे वैसे ही बढ़ते रहेंगे जैसे हम लोगों ने अभी आपको बताया, पहले टॉपिक होगा, उसके बाद एमसीक्यू के साथ आगे तैयारी करेंगे। देखिए श्री जयराम ठाकुर जी की बात करें तो इनके बारे में याद रखिएगा, ये हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री और जो इनका विधानसभा क्षेत्र है सिराज शिमला से चुनकर आए हैं। इनके पास यदि बात करें, देखिए फाइनेंस, ऐसा कहा जाता है कि वित्त ही सरकार है, फाइनेंस के ऊपर ही सरकार चलती है, तो फाइनेंस डिपार्टमेंट इनके पास है। सामान्य एडमिनिस्ट्रेशन, होम मिनिस्टर की बात करें, प्लानिंग, कार्मिक, पीडब्ल्यूडी, पर्यटन, आबकारी एवं कराधान विभाग या अन्य अन्य ऐसे डिपार्टमेंट हम नीचे पढ़ेंगे जो मंत्रियों को विभाग नहीं दिए गए हैं वो किसके पास है, माननीय मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर जी के पास है। देखिए यहाँ पे देखिए होम डिपार्टमेंट हो गया, फाइनेंस हो गया, कार्मिक हो गया और पीडब्ल्यूडी हो गया, ठीक है। यहाँ से आपको डेफिनेटली प्रश्न देखने को मिलेंगे। देखिए एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट भी बहुत इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट है और एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करने के लिए जरूर यहाँ पे सीएम साहब, आप सोच भी नहीं सकते कि सीएम साहब के पास ये डिपार्टमेंट हो सकते हैं और कन्फ्यूज़ करेगा, तो आपको अच्छे से तैयारी करनी है। एक लॉजिक बना के रखिए कि जो फाइनेंस है, होम मिनिस्ट्री है, पीडब्ल्यूडी है, पर्यटन है, एक्साइज एंड टैक्सेशन जैसे बहुत ही महत्वपूर्ण डिपार्टमेंट और किसके पास है, माननीय मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर जी के पास है। आगे बात करेंगे श्री सुरेश भारद्वाज जी। देखिए एक टिप्स बताऊंगा आपको इनके नाम से। स से इनका नाम है सुरेश भारद्वाज जी। स से आपने याद रखना सरी, सरी क्षेत्र से चुन के आए शिमला से, और सरी विभाग का ही डिपार्टमेंट इनके पास है, ठीक है। तो स से आप कभी नहीं भूल पाएंगे। पहले इनके पास शिक्षा विभाग था, अभी परिवर्तन कर दिया गया है, इन्हें क्या बना दिया गया है, सरी विकास मंत्री बना दिया गया है। तो टीसीपी भी उसी के अंडर आता है। हाउसिंग, संसदीय कार्य, कानूनी आदि सहकारिता जो मिनिस्ट्री है वो सुरेश भारद्वाज जी को ही दी गई है। Next one is Shrimati Sarveen Chaudhary. याद रखिएगा ये हिमाचल प्रदेश सरकार में एकमात्र महिला मंत्री है। वर्तमान में हमारे विधानसभा में अड़सठ सीट्स है।
जिसमें से पांच फीमेल एमएलए है। दो दल हमारे मुख्य दल हैं हिमाचल प्रदेश में, कांग्रेस और बीजेपी। इन दोनों दलों से पांच महिला चुन के आई है। उसी में से जो एक महिला है जिनका नाम है सरवीन चौधरी, ये मंत्री पद पाने में सफल हुई है। इसको भी आप लोग याद रखिएगा। इनके पास जो डिपार्टमेंट है वो मंत्रालय है, इनके पास सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय इन्हें दिया गया है। और इनका जो विधानसभा क्षेत्र है शाहपुर जिला कांगड़ा से चुनकर विधानसभा में पहुंची है। Next one is doctor Ramlal Markanda. याद रखिएगा इनका जो विधानसभा क्षेत्र है लाहौल स्पीति है। इनको जो मिनिस्ट्री दी गई है टेक्निकल एजुकेशन, जनजातीय विकास, आईटी और जन शिकायत निवारण मंत्रालय इन्हें दिया गया है। पहले ये हिमाचल प्रदेश के कृषि मंत्री थे, लेकिन अब इनसे डिपार्टमेंट छीन लिया गया है। आगे बात करेंगे श्री गोविंद सिंह ठाकुर। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण आपको प्रश्न होने वाला है। यदि श्री गोविंद सिंह ठाकुर जी की बात करें, ठीक है, इनका जो विधानसभा क्षेत्र है वो मनाली है, जिला कुल्लू में स्थित है। एट प्रेजेंट ये हिमाचल प्रदेश के शिक्षा मंत्री है। मैंने पहले भी कहा कि इससे पहले डिपार्टमेंट श्री सुरेश भारद्वाज जी के पास था, अब ये डिपार्टमेंट दे दिया गया है श्री गोविंद सिंह ठाकुर जी को। इनके पास देखिए हायर एजुकेशन, एलिमेंट्री एजुकेशन, ठीक है, जो प्रारंभिक शिक्षा मंत्रालय इन्हीं के पास है। उसके बाद बात करें भाषा की, language, art and culture ministry भी इन्हीं के पास है, इसको याद रखिएगा। इससे पहले इनके पास परिवहन, वन और युवा सेवाएं जैसे महत्वपूर्ण मंत्रालय थे, लेकिन अब इनकी जिम्मेदारी को चेंज कर दिया गया है। श्री गोविंद सिंह ठाकुर को बनाया गया है हिमाचल प्रदेश का शिक्षा मंत्री। Doctor Rajiv Saizal, this is very important. इनका जो विधानसभा क्षेत्र है एक कसौली सोलन है और इन्हें मिनिस्ट्री दी गई है स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण और आयुर्वेदिक मंत्री। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक चल रहा है, इसी के बीच में स्वास्थ्य मंत्रालय की जो जिम्मेदारी दी गई है वो इन्हें दी गई है डॉक्टर राजीव सैजल जी को। Next one is Shri Mahendra Singh Thakur. सबसे जो अनुभव वाले इस जयराम सरकार की कैबिनेट में मिनिस्टर हैं, उनका नाम है श्री महेंद्र सिंह ठाकुर। धर्मपुर जिला मंडी से चुन के विधानसभा पहुंचे हैं। इनको जो मंत्रालय दिया गया है जल शक्ति, राजस्व यानी रेवेन्यू डिपार्टमेंट, बागवानी, सैनिक कल्याण मंत्रालय, काफ़ी इंपॉर्टेंट मंत्रालय इन्हें दिए गए हैं। जल शक्ति भी काफ़ी पॉपुलर है और देखिए रेवेन्यू मिनिस्ट्री पहले इनके पास नहीं थी, अभी इन्हें दी गई है, तो याद रखेंगे सारी चीज़ें आप। Next one is Shri Virendra Kanwar. Virendra Kanwar ji का जो विधानसभा क्षेत्र है कुटलैहड़ है, जिला ऊना में, ठीक है। ग्रामीण पंचायत विकास पंचायती राज मंत्रालय और जो कृषि मंत्रालय पहले डॉक्टर रामलाल मारकंडा जी के पास था, ये भी इन्हीं के पास आ गया एट प्रेजेंट। और इसी वर्ष आपको ज्ञात है कि हिमाचल प्रदेश में पंचायती राज चुनाव भी होने हैं, तो ये प्रश्न भी आपसे किसी परीक्षा में पूछा जा सकता है। श्री विक्रम सिंह, श्री विक्रम सिंह के विधानसभा क्षेत्र की बात करें, जसवा परागपुर जिला कांगड़ा से चुन के आया है। इंडस्ट्रियल मिनिस्टर, अब परिवहन देखिए पहले गोविंद जी के पास था, अब इनको दे दिया गया है और श्रम और रोजगार मंत्रालय भी इन्हीं के पास दिया गया है।
आपने देखा था जो इन्वेस्टर मीट हुई थी धर्मशाला में, काफ़ी सफल उसका आयोजन हुआ था, तो उसके पीछे माननीय श्री विक्रम सिंह जी का ही हाथ था। Next one is Shri Sukhram Chaudhary, नए मंत्री बने हैं, याद रखिएगा इनके बारे में। पोंटा साहिब सिरमौर से <coughs> चुन के आए हैं और जो इनका विधानसभा मंत्रालय, जो इनका मंत्रालय इन्हें भी दिया गया है, ऊर्जा एवं गैर परंपरागत मिनिस्ट्री ने बनाया गया है। इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट से इन्होंने अपनी सेवाएं दी है और वर्तमान में उसी के मिनिस्टर बन चुके हैं और आजकल एक कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, अपनी ट्रीटमेंट करवा रहे हैं। तो याद रखिएगा ये पहले नए मंत्री थे, बने हैं इस कैबिनेट में, ठीक है, जिनका नाम है श्री सुखराम चौधरी, पोंटा साहिब सिरमौर से चुनकर आए हैं। दूसरे जो नए मंत्री बने हैं उनका नाम है श्री राकेश पठानिया, याद रखिएगा इनका नाम श्री राकेश पठानिया जी। इनका जो विधानसभा क्षेत्र है वो आपको बता दें, ये जो विधानसभा क्षेत्र है इनका ये नूरपुर जिला कांगड़ा है, ठीक है। कांगड़ा से देखिए पहले भी आपने एक मंत्री के बारे में पढ़ा, दूसरी मिनिस्ट्री भी कांगड़ा में ही इन्हीं को दी गई है, ठीक है। इनका नाम है श्री राकेश पठानिया। और देखिए फॉरेस्ट और युवा सेवा एवं खेल मिनिस्ट्री ने बनाया गया है। इससे पहले ये डिपार्टमेंट किसके पास था? गोविंद सिंह ठाकुर जी के पास था। नेक्स्ट वन is जो तीसरे मंत्री काफ़ी महत्वपूर्ण है, इनका नाम है श्री राजेंद्र गर्ग, घुमारवीं जिला बिलासपुर से चुन के आए हैं और इन्हें जो जिम्मेदारी दी गई है खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता मामले, प्रिंटिंग एवं स्टेशनरी का इन्हें डिपार्टमेंट दिया गया है। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? ये ऐसे एमएलए है जिन्होंने पहली बार ही चुनाव जीता है और मंत्री पद पाने में सफल हो गया है। This is very important, इसको आप लोग याद रखिएगा। अब आपने सारे मिनिस्टर्स पढ़ लिए, अब आपको कुछ ऐसे यूनिक से एमसीक्यू डिस्कस करेंगे जो कि विभिन्न तरह की परीक्षाओं में आ सकते हैं। प्रश्न नंबर एक, हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा 31 अक्टूबर 2020 को कितने मंत्रियों के विभाग बदले? ठीक है, मैंने कहा कि काफ़ी बड़ा मंत्रिमंडल में परिवर्तन किया गया है, तो इसका सही उत्तर होगा पाँच मंत्रियों के विभाग बदले गए हैं। ये कौन कौन से मंत्री हैं? श्री सुरेश भारद्वाज है, श्री सरवीण चौधरी, श्री रामलाल मार्कंडे, श्री गोविंद सिंह ठाकुर, श्री राजीव सैजल। याद रखिएगा पहला महत्वपूर्ण प्रश्न। नेक्स्ट is हिमाचल प्रदेश सरकार में स्वास्थ्य एवं आयुर्वेद मंत्री कौन है? श्री गोविंद सिंह ठाकुर, श्री महेंद्र सिंह ठाकुर, श्री राकेश पठानिया या श्री राजीव सैजल। आपको बताया कि पेंडेमिक के बीच में मंत्रालय इन्हें दिया गया है doctor Rajiv Saizal. Next one is Himachal Pradesh सरकार में लोक निर्माण मंत्री कौन से है? देखिए पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर कौन से, हमने अभी पढ़ा था कि finance, PWD, excise and taxation और टूरिज्म जैसे महत्वपूर्ण डिपार्टमेंट किसके पास है जी? मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर जी के पास है। तो आप यहाँ से महेंद्र सिंह ठाकुर को भी कट कर देंगे, गोविंद सिंह जी को भी और राकेश पठानिया जी की। The right answer is here मुख्यमंत्री Shri Jairam Thakur. Next one is Himachal Pradesh सरकार में हिमाचल प्रदेश सरकार में तकनीकी शिक्षा एवं आईटी मंत्री कौन है? टेक्निकल मिनिस्ट्री और आईटी डिपार्टमेंट किसे दिया गया है? श्री महेंद्र सिंह ठाकुर, गोविंद सिंह ठाकुर, राकेश पठानिया या रामलाल मार्कंडे। तो किसे दिया गया है जी? श्री रामलाल मार्कंडे जी को दिया गया है। पहले ये कृषि मंत्री थे, लेकिन अब इनके पास ये डिपार्टमेंट नहीं है। याद रखिएगा, टेक्निकल एजुकेशन और आईटी मंत्रालय इन्हें दिया गया है। हिमाचल प्रदेश सरकार में भाषा, कला एवं संस्कृति मंत्री कौन है? Shri Mahendra Singh Thakur no, Shri Govind Singh Thakur yes, Shri Suresh Bhardwaj ji no, Shri Rakesh Pathania no. तो राइट आंसर आपको हमने बता दिया इसका। हिमाचल प्रदेश सरकार में परिवहन, श्रम एवं रोजगार मंत्री कौन है? ठीक है, ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर, लेबर और एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर, आप भी बेरोजगार होंगे, आपको रोजगार चाहिए तो इसका आपको पता होना चाहिए मंत्रालय किसके पास है। श्री महेंद्र सिंह ठाकुर, श्री विक्रम सिंह, श्री गोविंद सिंह ठाकुर या Shri Rakesh Pathania. The right answer is Shri Vikram Singh Thakur. याद रखिएगा, जो इन्वेस्टर मीट था उसका काफ़ी सफल आयोजन इन्हीं के सौजन्य से हो पाया था। हिमाचल प्रदेश सरकार में राजस्व मंत्री कौन है? रेवेन्यू मिनिस्टर आपको यहाँ से पहचानना है। श्री गोविंद सिंह ठाकुर, श्री राकेश पठानिया, श्री महेंद्र सिंह ठाकुर या Shri Suresh Bhardwaj. Right answer is here Shri Mahendra Singh Thakur ji को ये दायित्व दिया गया। जल शक्ति मंत्री और सैनिक कल्याण मिनिस्टर भी मिनिस्ट्री भी इन्हीं के पास है, लेकिन अब इन्हें एडिशनल यहाँ पे ये सौंपा गया है। राजस्व मंत्री भी श्री महेंद्र सिंह ठाकुर जी को ही बनाया गया है। हिमाचल प्रदेश सरकार में कार्मिक मंत्री कौन है? ठीक है, Minister of Personnel in Government of Himachal Pradesh, Shri Mahendra Singh Thakur, Shri Govind Singh Thakur, Shri Rakesh Pathania या राइट आंसर is here मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर जी के पास ही ये डिपार्टमेंट भी है। हिमाचल प्रदेश सरकार में कृषि मंत्री कौन है? देखिए, आपको कंफ्यूज करेंगे यहाँ पे प्रश्न, डेफिनेटली कंफ्यूज करेंगे। यदि आपको यहाँ पे श्री डॉक्टर रामलाल मार्कंडे भी इस ऑप्शन में होता तो आप बहुत ही कंफ्यूज हो जाते हैं यहाँ पे, क्योंकि पहले उन्हीं के पास ये डिपार्टमेंट्स था। लेकिन देखिए, अभी भी निम्नतम चेहरों में आपने पहचानना है कि ये डिपार्टमेंट कृषि मंत्रालय किसे दिया गया है। तो याद रखिएगा, जो कृषि मंत्रालय दिया गया है option number B Shri Virendra Kanwar ji को दिया गया है। पंचायती राज मंत्रालय भी इन्हीं के पास है, ये भी आपने याद रखना है, क्योंकि इसी वर्ष 2021-20 के अंत में या 21 फर्स्ट में चुनाव होने प्रस्तावित है। हिमाचल प्रदेश सरकार में बिजली मंत्री कौन है? ठीक है, ऊर्जा मंत्री या बिजली मंत्री आपसे पूछ लिया जाए, श्री महेंद्र सिंह ठाकुर या श्री गोविंद सिंह ठाकुर, श्री राकेश पठानिया या श्री सुखराम चौधरी। तो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी श्री सुखराम चौधरी। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश सरकार में आबकारी एवं कराधान मंत्री कौन है? एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट कौन है? कांग्रेस की सरकार में प्रकाश चौधरी जी के पास ये डिपार्टमेंट था, ठीक है। उसके बाद अब देखिए जो ये चेंज किया गया है इसमें, तो कांग्रेस की तो सरकार नहीं है तो उनके पास तो डिपार्टमेंट नहीं रहेगा। श्री महेंद्र सिंह ठाकुर, श्री गोविंद सिंह ठाकुर, श्री राकेश पठानिया या ऑप्शन नंबर डी यानी मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर जी के पास ही ये डिपार्टमेंट भी है। स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमने देखा काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न, ये के दो प्रश्न आपको डेफिनेटली यहाँ पे सीखने को मिलेंगे। देखिए, इस परीक्षा के लिए आप हिमाचल प्रदेश सामान्य ज्ञान की हमारी समग्र अध्ययन की किताब है, जो कि आपको क्लर्क से लेकर एचएस तक की परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस किताब को आप जरूर परचेज कीजिएगा हमारी वेबसाइट से और एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा। एक ऐसी मैगजीन आपको चाहिए थी जिसमें हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर्स हो, डे टू डे के करंट अफेयर्स हो, उसके बाद आपको छः महीने का गिरिराज समाचार पत्र हो, उसके बाद आपको राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं का सटीक सारांश हर रोज़ के हिसाब से डाला गया हो, और उसके साथ में आपको भारत की प्रतिष्ठित पत्रिकाओं का सारांश भी मिल जाए तथा अंत में आपको महत्वपूर्ण दिन और एब्रीवेशंस भी मिल जाए। कुल मिला के बात करें तीन हज़ार का क्वेश्चन बैंक इस किताब में तैयार किया गया है। ये किताब भी आपको हमारी वेबसाइट Elite Study को डॉट इन पर मिल जाएगी। अब देखिए, आपको यहाँ पे लैंग्वेज इंग्लिश और हिंदी अच्छे से पढ़नी है तो हमारी टीमों ने सुजेस्ट कर दिया आपको। हमने मार्केट में गए, हमने कुछ अच्छे ग्रामर्स देखे वहाँ पे, जिसमें से जो हमें बेस्ट लगे वो हम आपको रिकमेंड करने जा रहे हैं। हिमाचल दर्पण है, ये आपके लिए अच्छा ग्रामर हो सकता है। दूसरी तरफ हरियंत वालों का एक ग्रामर है, ये आपका जो इंग्लिश, इसमें इंग्लिश को अच्छे से कवरअप कर लेगा। और एक बात करें जो कंपटीशन का स्तर है, दोनों ग्रामरों में इतना क्वालिटी ऑफ मटेरियल हमें लगा कि आप इसमें आसानी से इसे बीट करने के लिए एलिजिबल बन सकते हैं। ये ग्रामर भी आपको हमारी वेबसाइट Elite Study को डॉट इन पर मिल जाएंगे, वहाँ से आप इन्हें भी परचेज कर सकते हो। देखिए, जो क्लर्क की परीक्षा होती है काफ़ी महत्वपूर्ण परीक्षा होती है, बहुत से प्रश्न इस परीक्षा से रिपीट किए जाते हैं। तो हमारी टीम आप लोगों के लिए पिछले दस वर्षों के ओल्ड क्वेश्चन पेपर यानी करीब अठारह सौ पचास प्लस का एक क्वेश्चन बैंक तैयार किया गया है। हर प्रश्न को डिस्क्रिप्शन के साथ में सॉल्व किया गया, क्योंकि डिस्क्रिप्शन से भी नए प्रश्न बनते हैं और बहुत से प्रश्न रिपीट भी होते हैं। तो ये किताब आपको क्लर्क की परीक्षा में तो सहायता करेगी ही करेगी, पुलिस कांस्टेबल में भी आपको सहायता करेगी सामान्य ज्ञान में, और विभिन्न तरह की जैसे जी I T की परीक्षा या अन्य इस तरह की परीक्षाएँ होती है, वहाँ पर भी यहाँ से बहुत से प्रश्न आपको रिपीट होते हुए दिख जाएंगे। हमारी ये किताबें एंटर, प्रकाश एंटरप्राइजेस मंडी के पास भी उपलब्ध है। यहाँ पे फिलहाल अभी हमारी दो ही किताबें हैं, हिमाचल समग्र अध्ययन और Elite Study टीम द्वारा जो Half Yearly मैगजीन है, इन्हें आप मंडी से भी प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे और भी डीलर से आप अपनी स्क्रीन पे से पाउज कर लीजिएगा और यहाँ पे आप इनके नाम देख सकते हो। ठीक है, इन डीलर्स के पास भी हमारी दोनों किताबें हिमाचल प्रदेश समग्र अध्ययन, Half Yearly मैगजीन यहाँ पर उपलब्ध है। स्टूडेंट्स, अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो का लिंक जरूर शेयर करते रहे ताकि हमारा कुनबा भी थोड़ा सा बढ़ता रहे और आपको सफलता आपको शीघ्र ही मिले। Thank you very much, keep watching Elite Study YouTube channel.